Hello friends, welcome to LS food life. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कटलेट। और इस कटलेट को मैं बनाने वाली हूँ सूजी से और बहुत ही सिंपल वे में बनाऊंगी। और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि इसमें हम सब्जी भी यूज़ करेंगे। और आप देख सकते हैं ये कितना सॉफ्ट है, मतलब ऊपर क्रिस्पी है और अंदर सॉफ्ट है। और ये बहुत ही ज़्यादा यम्मी होती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो चलिए आज के सूजी कटलेट रेसिपी को शुरू करते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए आप पूरा देखिए। अगर आज का रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही Well Icon को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो suji ke cutlet बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक थाली ले लिया है और एक कप सूजी ले लिया है। ये पतली सूजी है, अगर आप मोटी सूजी यूज़ करें तो सूजी को थोड़ा ग्राइंड करके फिर आप यूज़ कीजिए। तो ये सूजी को हम थाली में डाल देंगे, यानी कि ट्रांसफ़र कर लेंगे। और इसमें हम डालेंगे दो उबले हुए आलू। और आप देख सकते हैं आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है। आप चाहे तो तोड़ के भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कद्दूकस करके डालने से क्या होगा, ये जल्दी मिक्स हो जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और इसमें हम डालेंगे एक कप पुई साग। और पुई साग को मैंने बारीक काट लिया है, आप देख सकते हैं। अगर आपके पास पुई साग नहीं है तो आप दूसरा साग भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर अपने पसंद के कोई भी साग आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि मैं इस कटलेट को थोड़ा हेल्दी बना रही हूँ इसलिए मैंने पुई साग का यूज़ किया। आप अपनी पसंद की कोई भी साग इसमें यूज़ कर सकते हैं। और तीन हरी मिर्ची, और आप देख सकते हैं हरी मिर्ची को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। तीखा कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं, अगर तीखा कम या ज़्यादा चाहिए। एक छोटे चम्मच चिली फ्लेक्स अगर आपके पास है तो यूज़ कीजिए, या फिर आप स्किप कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। फ़िलहाल इसमें और कोई भी इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ नहीं करेंगे। जो भी अभी इंग्रेडिएंट्स हमने यूज़ किया है उसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और पानी अभी हम इसमें यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि आलू थोड़ा गीला है, तो आलू के साथ हम अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे, मतलब गूंद लेंगे। अगर ज़रूरत है तो हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे, एक ही बारी में नहीं। तो आप देख सकते हैं ये हमारी अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है और थोड़ा सा ड्राई आपको नज़र आ रही है। और इसमें ज़्यादा पानी तो नहीं चाहिए, और पानी आप डायरेक्ट मत डालिए, इस तरह से हाथ में लेके फिर आप पानी यूज़ कीजिए। इससे क्या होगा, ये ज़्यादा भी नहीं गिरेंगे और परफेक्ट डो तैयार होंगे। क्योंकि अगर आप इसमें ज़्यादा पानी डालेंगे तो कटलेट का शेप तो आप दे ही नहीं पाएंगे और बनेंगे भी नहीं। हाथों से थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालिए और इसे हम अच्छी तरह से गूंद लेंगे। जैसे हम आटा वगैरह नहीं गूंदते, बिल्कुल उसी तरह से मसल मसल के इसका एक डो तैयार कर लेंगे ताकि स्मूथ हो और सॉफ्ट हो। और हाथ में थोड़ा सा तेल ले लेंगे। आप देख सकते हैं ज़रा से मैंने तेल लिया हाथ पे, और तेल को हम चारों तरफ लगा देंगे और इसे हम एक दो मिनट और मसल मसल के गूंद लेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो, पंजी हो और इसमें लम्स बिल्कुल ना हो।
तो ये देखिए डो हमारा तैयार है सूजी का और ये कितना सॉफ्ट है। और इस डो को आपको 10 मिनट या फिर 2-3 मिनट रखने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट कटलेट बना के इसे फ्राई कर सकते हैं। थोड़ा सा तेल ले लेंगे हाथ में और तेल को दोनों हाथों में इस तरह से लगा लेंगे। थोड़ा सा डो ले लेंगे सूजी का और इसे हम पहले गोल कर लेंगे इस तरह से और फिर इसे हम लंबाई का शेप दे देंगे कि कटलेट लंबाई में अच्छा लगता है। अगर आपको गोल पसंद है या फिर कोई और डिज़ाइन पसंद है तो अपना पसंद की आप कोई भी डिज़ाइन इसमें बना सकते। और मैं लंबाई में बना रही हूँ, आप चाहे तो गोल भी बना सकते हैं। फिर इस तरह से आप थोड़ा सा ना हाथ से प्रेस कर दीजिए ताकि ये फ्लैट हो जाए, कि कटलेट फ्लैट अच्छा लगता है। जैसे फिश फ्राई नहीं होता जो मार्केट में मिलते हैं, फिश फ्राई से कम नहीं है। आप इस तरह से बना के देखिए, इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। और इसमें हमने वेजिटेबल यूज़ किया जो कि ये हेल्दी भी है सेहत के लिए। तो पहला कटलेट हमारा बन चुका है और इसी तरह से बचा हुआ स्टफिंग को भी मतलब डो को भी हम बना लेंगे। तो सारा कटलेट हमारा बन चुका है। इसे हम थोड़ा साइड कर लेंगे। और आप देख ही सकते हैं दूसरा प्लेट में मैंने सूजी ले लिया है। ये करीब आधा कप सूजी मैंने ले लिया है। और सूजी से हम क्या करेंगे, जो suji ka cutlet हमने बनाया ना उसे हम अच्छी तरह से कोटिंग कर लेंगे पलटते हुए दोनों तरफ से, ताकि अच्छी तरह से कोटिंग हो जाए। और सूजी से क्या होगा, ये थोड़ा क्रिस्पी कर देते हैं जो कि टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्स है तो आप ब्रेड क्रम्स भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि ब्रेड क्रम्स और सूजी दोनों ही क्रिस्पी कर देते हैं जो कि टेस्ट अच्छा लगता है और टेस्ट को इन्हेंस करते हैं। तो ये देखिए ये हमारा सारा अच्छी तरह से कोटिंग हो चुका है सूजी से। तो चलिए चलते हैं गैस की ओर और इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो तेल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था ताकि तेल गर्म हो जाए। तो suji ka cutlet हम एक एक करके तेल में डाल देंगे, लेकिन केयरफुली, हाथ में तेल नहीं आनी चाहिए। और इसे हम लो टू मीडियम पे सात से आठ मिनट फ्राई कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाए और अंदर से भी कच्चा ना रहे। या फिर आप इसे तब तक फ्राई करें जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। सात से आठ मिनट के बाद इसे हम पलट देंगे और इस साइड से भी हम दो तीन मिनट और फ्राई कर लेंगे ताकि अंदर से अच्छी तरह से कुक हो जाए, कच्चा ना रहे। और आप देख सकते हैं जो ऊपर का लेयर है वो क्रिस्पी हो चुका है और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। तो ये हमारा फ्राई हो चुका है, जो suji ka cutlet है ये फ्राई हो चुका है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। सेम इसी तरह बचा हुआ कटलेट को भी हम फ्राई कर लेंगे। अगर आज का रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और comment करना ना भूलें। साथ ही Well Icon को प्रेस कर दें ताकि अगर मैं कोई भी वीडियो अपलोड करती हूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। यदि आप Well Icon को प्रेस नहीं करेंगे तो मेरा कोई भी नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेंगे। तो प्लीज़ Well Icon को ज़रूर प्रेस कर दें। तो suji ke cutlet हमारा सारा बन चुका है, आप ये देख ही सकते हैं। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में, यानी इसे हम सर्व कर लेंगे। और इसे मैं सर्व कर रही हूँ हॉट एंड स्वीट केचप के साथ। आप चाहे तो इसे ग्रीन चटनी के साथ या फिर तीखी शेजवान सॉस के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं, क्योंकि अच्छा लगता है तीखी चटनी के साथ। और मैं आपको ये तोड़ के भी दिखाती हूँ जी इसका अंदर से कैसा इसका टेक्सचर आप देख ही सकते हैं। ऊपर क्रिस्पी है और अंदर कितना सॉफ्ट है और ये बहुत ही ज़्यादा यम्मी सा होता है। और बना के देखिए इस तरह से। और आप इसे शाम के चाय के साथ या फिर पार्टी में फटाफट गर्मा गर्म बना के सर्व कर सकते हैं। आप मुझे Instagram या Facebook में फॉलो कर सकते हैं। अगर आप इस channel में नए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर दें। यदि आपका कोई suggestion है तो comment के ज़रिए आप मुझे कह सकते हैं। तो इस हेल्दी एंड क्रिस्पी स्नैक्स को आप एंजॉय कीजिए चाय के साथ। तो चलिए मिलते एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.